हेलो गाइस, मैं हूं काजल और आप देख रहे हो kajal ki pregnancy। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी प्रेगनेंसी भी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड, जैसे ही एक महिला के पीरियड मिस हो जाते हैं और आपको पता लगता है कि मेरे पीरियड्स मिस हो गए हैं, फिर हम जो है हॉस्पिटल जाके डॉक्टर से चेकअप करवाते हैं कि हमारे जो है पीरियड मिस हो गए हैं। उसके बाद डॉक्टर हमें एक गुड न्यूज़ देते हैं कि आप जो है एक माँ बनने वाली हैं। तो उस टाइम पे जो है ना हमें इतनी खुशी होती है कि हमारे, हमें तो क्या पूरे घर में इतनी खुशी होती है कि आने वाला जो मेहमान है और हमारे हस्बैंड इतने खुश होते हैं कि आने वाला नन्हा मेहमान जो है हमारे घर में एक बेटा होगा या फिर एक बेटी होगी। हम लोग बहुत ज़्यादा इस बारे में सोचते हैं कि आने वाली संतान क्या होगी। फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अगर आपके पहले से ही एक बेटी होती है तो आप सेकंड टाइम ये ज़रूर सोचते हो कि मेरे जो है बेटा हो जाए और मेरी जो है एक फैमिली कंप्लीट हो जाए। इसलिए आप लोग जो है बेबी बॉय के सिम्टम्स जानना चाहते हो कि जो आने वाली संतान है मेरी और जो मुझे प्रेगनेंसी के दौरान सिम्टम्स हो रहे हैं वो एक बेटे के हैं या फिर एक बेटी के हैं। विदाउट अल्ट्रासाउंड के आप कैसे जान सकते हो कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो एक बेटा होगा। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे बेबी बॉय के सिम्टम्स आपके साथ शेयर करती हूँ। अगर आपको भी ये जानना है कि आपकी प्रेगनेंसी में जो आपके साथ सिम्टम्स हो रहे हैं वो एक बेटे के हैं, तो फटाफट से मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि मैं यहाँ पे अपने बेबी बॉय के सिम्टम्स शेयर करती हूँ ताकि आपके मन के जो भी जिज्ञासा है, जो भी आपकी बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट है, वो बहुत हद तक मैं कम करती हूँ। क्योंकि बहुत सारी मेरी ऐसे यहाँ पे सब्सक्राइबर हैं जिनको बेबी बॉय हुआ है, उनके सिम्टम्स भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी के दौरान आपकी नाभि का बाहर आना और अंदर हो जाना, आपके यूरिन का कलर डार्क पीला हो जाना, ठीक है, आपकी नेक, आपका पेट, आपके स्तनों का कलर जो है वो काला हो जाना। इसके बाद यह है कि आपके पेट का आकार अगर गोल है या फिर, अ, अंडाकार है तो आपको क्या होगा। अगर आपके पेट के निचले हिस्से में दर्द है या फिर पेट के ऊपरी हिस्से में दर्द है तो आपको क्या होता है। इन सभी के जवाब जो है आज मैं आपको इस वीडियो में देने वाली हूँ। अगर आपको ये बात जाननी है कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो एक बेटा होगा, तो वीडियो को पूरी देखनी ज़रूर है आपको, ताकि आपको हर एक पॉइंट के जवाब आपको मिल सके। तो पहला पॉइंट ये है फ्रेंड्स कि अगर आपके हाथ पैर जो हैं वो बहुत ज़्यादा प्रेगनेंसी के बाद ठंडे रहते हैं और आपके हाथ जो पैर हैं आपके वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो गए हैं, ठीक है, तो बोला जाता है कि आने वाली जो आपकी संतान होगी वो एक बेबी बॉय होगा, ठीक है फ्रेंड्स। क्योंकि हमें ये बहुत ज़्यादा बातें जो है ना, जो बड़े बुज़ुर्गों की बातें होती है ना फ्रेंड्स, ये 80 परसेंट महिलाओं के ऊपर बिल्कुल सटीक बैठती आ रही है और ये बहुत पुराने ज़माने के जो है ना सिम्टम्स चले आ रहे हैं, जो बहुत सारी महिलाओं के ऊपर सटीक भी बैठे हुए हैं, ठीक है। इसके बाद ये है फ्रेंड्स कि अगर आपके हाथों में पसीना आता है या फिर आपके पैरों में पसीना आता है तो बोला जाता है कि आपके गर्भ में जो पल रहा है बच्चा वो एक बेटी होगी। बट मैं आपको फ्रेंड्स बताना चाहती हूँ कि अगर आपको ज़्यादा प्रेगनेंसी के दौरान पसीना आता है तो आप पानी का इंटेक ज़्यादा कीजिए, इसके बाद जो है आपको पसीना जो है वो कम हो जाएगा। सेकेंड सिम्टम्स ये है फ्रेंड्स कि आपका पेट का आकार, आपके पेट को आकार को देख के फ्रेंड्स हमारे घर के बड़े बुज़ुर्ग बहुत सटीक अंदाज़ा लगाते हैं कि अगर आपका पेट जो है आठवें और नौवें महीने में भी छोटा पेट है आपका, मतलब कि बोला जा रहा है आपको देख के कि इसका छठा या सातवां महीना चल रहा है, अगर पेट आपका छोटा है और बहुत ही मतलब कि लटका हुआ है छोटा सा ही पेट, तो बोला जाता है कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो एक बेबी बॉय होगा। फ्रेंड्स ये सिम्टम्स मेरी बहुत सारी सब्सक्राइबर के ऊपर सेम बैठा और उनको भी जो है बेबी बॉय हुआ है। इसके बाद ये है फ्रेंड्स कि प्रेगनेंसी के दौरान अगर आपका ज़रूरत से ज़्यादा वेट बढ़ता है, देखिए प्रेगनेंसी के दौरान 10 या 12 किलो वेट बढ़ना एक कॉमन बात होती है, अगर उससे ज़्यादा आपका वेट गेन होता है तो बोला जाता है जो आने वाली आपकी संतान है वो एक बेबी बॉय होगा। बट मैं आपको बोलना चाहती हूँ फ्रेंड्स कि आपको प्रेगनेंसी के दौरान अपना ज़्यादा वेट नहीं गेन करना चाहिए, क्योंकि अगर आप प्रेगनेंसी के दौरान अपना वेट ज़्यादा गेन करते हैं तो इससे आपके बच्चे का भी वेट गेन होगा, जिसके कारण क्या होगा कि बच्चा जो है प्राकृतिक रूप से जो है डिलीवर नहीं हो पाएगा, आपको सिजेरियन करवाना पड़ सकता है। इसके बाद ये है फ्रेंड्स कि भूख का बढ़ जाना। प्रेगनेंसी के दौरान आपने अधिकतर देखा होगा फ्रेंड्स कि आपको भूख नहीं लगती है, खाने का मन ही नहीं होता है, ऐसा मन करता है, लेजीनेस बहुत ज़्यादा आपको फील होता है एक से लेकर तीन महीने के बीच में। बट अगर आपको एक से लेकर तीसरा महीना चल रहा है और आपको भूख बहुत ज़्यादा लग रही है तो बोला जाता है कि आने वाली संतान आपकी एक बेबी बॉय होगा। फ्रेंड्स देखिए भूख जो लगती है ना आपको वो इसलिए भी ज़्यादा लगती है क्योंकि उस टाइम पे बच्चा हमारा बन रहा ही होता है, हमारा ब्लड, हमारा खान पान सब कुछ जो है बच्चे के लिए तैयार होता है। तो इसलिए अगर आपको बहुत ज़्यादा भूख लग रही है तो उसका एक ये भी कारण होता है कि शिशु अभी बहुत छोटा ग्रोथ हो रहा है, तो इसलिए जो है आपको बहुत ज़्यादा भूख लगती है। फ्रेंड्स अगर आपके पेट जो है वो बिल्कुल फुटबॉल की तरह दिखाई दे रहा है और बहुत चौड़ा दिखाई दे रहा है तो बोला जाता है कि आपके गर्भ में पल रहा जो शिशु है वो एक बेटी होगी। फ्रेंड्स ये बड़े बुजुर्गों की बातें हैं।
कई बार क्या होता है फ्रेंड्स कि हमारे जो सिम्टम्स होते हैं ना, जो मैं आपको बता रही हूँ, वो सिम्टम्स बिल्कुल लड़के की तरह होते हैं कि भाई जो काजल ने बताया वही हमारे साथ में हो भी रहा है और क्या पता हमें बेबी बॉय हो, ठीक है। तो कई बार ऐसा भी देखा गया है कि सारे सिम्टम्स आपके जो है बेबी बॉय के होते हैं और आपको कई बार लोगों ने देख के भी बोला होता है कि बेबी बॉय होगा, मगर डिलीवरी के टाइम पे आपकी बेबी गर्ल हो जाती है। क्योंकि फ्रेंड्स देखिए ये सिम्टम्स होते हैं और आपके पेट का, पेट अभी बंद है, बोला जाता है ना बंद मुट्ठी, तो पता नहीं होता कि बंद मुट्ठी में कितने पैसे हैं कितने क्या हैं। तो ऐसे ही आपके गर्भ के ऊपर बात होती है कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है ना, वो डिलीवर के बाद ही पता लगता है प्रॉपर तरीके से कि एक बेटा होगा या फिर एक बेटी होगी। इस टाइम जो है बस अब हम जो है ना अंदाजे लगा सकते हैं, जो हमको देख के बहुत सारे बड़े बुजुर्ग बोला करते हैं कि बेटे के सिम्टम्स है या फिर एक बेटी के सिम्टम्स है। तो मैं आपकी क्रेविंग को, आपकी जिज्ञासा को कम कर रही हूँ यहाँ पे कि जो मेरे साथ में बेबी बॉय के सिम्टम्स थे वही मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इसके बाद फ्रेंड्स ये है कि अगर आपको बहुत ज़्यादा नींद आती है ना, मतलब कि एक से लेकर तीन महीने के बीच में अगर आपको बहुत ज़्यादा नींद आ रही है फ्रेंड्स, तो आपको जो है बेबी बॉय होने के बहुत ज़्यादा चांस होते हैं। वहीं पे अगर आपको पूरी ही प्रेगनेंसी में बहुत ज़्यादा नींद आती है, आप लेज़ी रहते हो, बहुत ज़्यादा आपको थकान बहुत ज़्यादा महसूस होती है, तो बड़े बुज़ुर्ग बोला करते हैं कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो एक बेटी होगी। फ्रेंड्स इसके बाद मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आपकी प्रेगनेंसी में अगर आप बहुत ज़्यादा एक्टिव रहते हो, बहुत ज़्यादा आप फॉरवर्ड रहते हो, मतलब कि हर काम को करने की आपकी जिज्ञासा रहती है कि फटाफट से काम हो जाए, अगर आपके अंदर बहुत ज़्यादा प्रेगनेंसी के बाद भी फुर्ती है तो बोला जाता है कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो एक बहुत अच्छा लड़का होगा, ठीक है। फ्रेंड्स देखिए जो मैं सिम्टम्स बता रही हूँ ना, तो ये मेरे साथ तो बिल्कुल सटीक बैठे हैं, तो आपके साथ सटीक बैठते हैं नहीं बैठते आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताना। इसके बाद फ्रेंड्स यह है कि जब भी आपका अल्ट्रासाउंड होता है ना, और उस अल्ट्रासाउंड में बच्चे की हार्ट बीट जो है 140 से ऊपर आती है, तो होने वाली जो संतान होती है फ्रेंड्स वो 100 मतलब कि 101% मैं अपने तरीके से बता सकती हूँ कि बेबी बॉय हो सकता है, क्योंकि मैंने बहुत सारे अल्ट्रासाउंड देखे फ्रेंड्स और मेरी बहुत सारी ऐसी सब्सक्राइबर है जिन्होंने मुझे बताया भी है कि अगर हमारी बच्चे की हार्ट बीट जो है मैम 140 से ऊपर आई थी तो बेबी बॉय हुआ है। मैं ऐसे नहीं बोल रही फ्रेंड्स कि 100 परसेंटेज जिसके 140 से ऊपर आती है उनको बेबी बॉय ही होता है। कई बार क्या देखा गया है कि 140 से बच्चे की हार्ट बीट जो है वो नीचे भी आई थी, मतलब कि 139 या फिर 138 कुछ भी आई हो तो उनको भी जो है बेबी बॉय के चांस होते हैं। बट 80 परसेंट महिलाओं के साथ क्या होता है फ्रेंड्स कि जिन महिलाओं के बच्चे की हार्ट बीट जो है ना 140 से ऊपर आती है तो उनको बहुत अधिक चांस होते हैं कि गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो एक बेबी बॉय हो सकता है। इसके बाद फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा जो सटीक लक्षण होता है वो ये होता है कि प्रेगनेंसी के दौरान आपका वाइट डिस्चार्ज आपको दर्शाता है कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो एक बेटा होगा। फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी के दौरान वाइट डिस्चार्ज देखिए हर एक महिला को होता है, बट वो ज़रूरत से ज़्यादा होता है तो बोला जाता है कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है एक बेबी बॉय होगा, ठीक है। बट मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अगर वही वाइट डिस्चार्ज जो है ग्रीनिश कलर कलर्स का हो रहा है या फिर वाइट कलर का नहीं हो रहा है और रेडनेस आ रही है उसके अंदर या हल्का पिंक कलर आ रहा है, तो इस टाइम आपको थोड़ा सा सतर्क हो जाना है और अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करना चाहिए कि मुझे ऐसा क्यों हो रहा है। कई बार क्या होता है कि आपको यूटीआई प्रॉब्लम होती है, मतलब कि वो वाइट डिस्चार्ज का ही टेस्ट होता है, आप उसको कराइए, उससे आपको पता लग जाएगा कि कहीं आपके वजाइना में कोई इन्फेक्शन तो नहीं है। कई बार क्या होता है कि बहुत सारी गर्भवती महिलाओं का जो वाइट डिस्चार्ज है ना वो बिल्कुल दही की तरह आता है, तो उस टाइम भी आपको ये बिल्कुल भी नहीं सोचना है कि बेटे का और बेटी का लक्षण है। इस टाइम आपको तुरंत जाना है अपने डॉक्टर के पास और अपना चेकअप करवाना है। जो सिम्टम्स मैंने आपको बताए हैं फ्रेंड्स, उसमें से आपको कौन से सिम्टम्स हो रहे हैं मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताना। मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care, love you all guys.